आप लोगों कि आप लोगों कि आप लोगों के सैमसंग के गलेक्सी एफ टीटी टू डिवाइस को कब तक देखने को मिलने वाला भी यहां से मेर से बहुत सारी यूजर्स पूछ रहे थे कि इसके अब लोगों को बता दी जा अगर आप लोगों को वीडियो को लाइक कर सकतें और इस देखने में क हमने क्रतें इसे भी चाइस्सेंट हो और उसी के साथियो और वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लोग यहां पर हम लोग बात करते हैं A52 A72 दोनों डिवाइस के अपडेट की तो सबसे पहले आप लोगों को पता होगा यह दोनों जो डिवाइस हैं लॉंच हुए हैं विद वन यूए 3.1 जो की Android 11 पर बेस्ट है इसी के साथ साथ आप लोगों को काफी जादा नए अपडेट देखने को मिलने वाले इनी दोनों डिवाइस के अंदर लाइक सबसे पहले आप लोगों का Android 12 है और आप लोगों को पता ही होगा Android 12 जो है वो रिसेंटली डेवलपर प्रिव्यू में प्रिव्यू कर दिया गया है जो की फरवरी 2021 में हो चुका है और यहां पर कंपनीज को जो OEM अपडेट है वो देखने को मिल चुका है और यहां पर पर जो कंपनीज है वो स्टार्ड कर चुकि अपना वर्क अपना अपडेट प्रिपेर करना जो की बेस होने वाला Android 12 पर तो सेम यहां पर सैंसंग ने भी अपना जो अपना वर्क है वो चालू कर चुगा है और यहां पर आप लोगों को प्रिपेरिंग स्टार्ड हो चार साल तक security updates को receive करने वाले हैं दोनों devices अगर हम लोग यहाँ पर बात करें इन दोनों devices की तो A52 और A72 अभी latest Android 11 के साथ launch हुए है इनको 3 साल तक major update मिलेंगे और 4 साल तक security patch update मतलब इनको अभी Android 12, Android 13 and Android 14 तक यह सारे update देखने को मिलेंगे तो यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर जहां तक कि यह जो rollout है आप लोगों को पता होगा कि जो update है वो finally Samsung release करता है One UI 4.0 का या फिर आप लोग 3.0 मान के चलो है फिर कोई भी जो major update होता है वो हर साल जब आप लोगों का Android का नया version release होता है तो Android का नया version Android 12 करीब करीब आप लोगों को October या फिर September के between देखने को मिलेगा इसी साल है ना और यह जो update है One UI 4.0 का वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा यह जो update है ना सबसे पहले आप लोगों का One UI 4.0 आएगा तेन उसके बाद आप लोगों को और पर update देखने को भी लेंगे और जो इसका rollout है आप लोगों का मतलब release date है वो आप लोगों मान के चलो between September to October के बीच में क्योंकि Android version के साथ साथ ही launch होता है अब यहाँ पर अगर हम लोग मान के चलें इसके rollout की तो rollout आप लोग मान के चलो 2020 में ही होगा next year अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर exciting features की तो यहाँ पर बहुत सारे features हैं जो की AI based होने वाले हैं यहाँ इन सब के हम लोग अभी बात नहीं करेंगे अगर हम लोग बात करें A52 A72 device के अंदर कब तक यह दोनो यह जो update है वो देखने को मिलने वाला है तो आप लोग मान के चलो करीब करीब Q1 2022 अब quarter 1 2022 quarter 1 मतलब आप लोग मान के चलो जनवरी फरवरी मार्च यह तीन महीनों के अंदर 2022 में आप लोग को यह जो update है वो देखने को मिलने वाला है अब आप लोग बोल लोगे कि भाई बहुत ज़्यादा delay नहीं है तो हाँ भाई बहुत ज़्यादा delay है और मतलब अगर इसको देखा जाए तो यह delay नहीं है साफ बात में आप लोगों को बता रहा हूँ यह चीज़ अभी delay नहीं है यह जैसे according चलता है Samsung वैसे ही है सारी चीज़ है schedule के हिसाब से आप लोगों को लग रहा होगा कि यह delay है बट यह delay नहीं है क्योंकि One UI 4.0 के पहले अभी आप लोगों को One UI 3.5 भी देखने को मिलेगा अगर आप लोग चाहो तो उसके ओपर भी मैं एक dedicated वीडियो बना सकतूँ आप दोनों devices users के लिए बट जहां तक की बाते थी वो यही थी तो आप लोगों को यहां से अभी यह बाते confirm हो गई है है ना तो आप लोगों को यहां से बाते पता चल गई है तो आप लोगो अप थोड़ा सा वेट करोगे और अगर आप लोगों को और भी features या फिर और बाके सब चीजों के बार में जानना है One UI 4.0 के तो उसके ओपर मैंने काफी जादा अच्छी वीडियो बना रखे अपने नीचे डिस्क्रिप्शन पर एंड बाई सी यू अल गाई नार वैरी नेक्स्ट वीडियो